तो <clears throat> सबसे पहले तो हैप्पी भाई दूज एंड हम लोग शुरू करें। संतोष, कंप्लीट Material Science होगा क्या? कंप्लीट Material Science तो बाद की बात है, पहले जो टॉपिक हम शुरू किया उसका बात किया जाए। होगा क्या? कंप्लीट Material Science तो बाद की बात है, पहले जो टॉपिक देखो, अगर ऐसा है कि बंदा, ठीक है, बंदा बहुत खुश है तो कंप्लीट Material Science पढ़ाने में क्या जाता है, इसके बाद दूसरा सब्जेक्ट, दूसरा टॉपिक, दूसरा टॉपिक ऐसे करते जाएंगे। तो इसके लिए क्या होता है कि पहले हम जो चीज़ शुरू किया यह है crystalline material. Generally crystal structure में सबका प्रॉब्लम है, सबका मतलब सबका, Crystal Structure जैसे ही बोला जाता है उसमें सबका प्रॉब्लम रहता है। तो इसलिए हम बोल रहे हैं कि भाई है क्या प्रॉब्लम, क्या है उसके बारे में सोच विचार किया जाए। सबसे पहले जो हम उसका जुगाड़ लगाया, पहले हमने ऐसा चीज लेके आया जिससे आपको पता चलेगा भाई Crystal Structure होता कैसे है एंड उसको कैसे कैसे हमें सोच विचार करना है। उसके बाद बोला सर ऐसे ही सिर्फ क्या, नहीं नहीं, उसमें हमने ऐसे भी चीज़ बना के लाया, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ बना के लाया है जिससे आपको पता चलेगा कि ये क्या है, एक्चुअली ये क्या है, Crystal Structure क्या है। और वो अगर दिमाग में बार घुस जाए फिर Material Science पढ़ना मूंगफली बन जाएगा। ये क्या है, इसके ऊपर अगर और एक हमने जोड़ दिया तो वो क्या होता है, तो ठीक है यूनिट सेल है, उसका दूसरा यूनिट सेल जोड़ दिया जाए, उसके साथ तीसरा यूनिट सेल जोड़ दिया जाए, ऐसे क्या बनता है। तो ये सब सारे जब जुगाड़ आपको समझ में आ जाएगा तो उसके बाद आपको Crystal Structure एकदम एकदम मूंगफली बन जाएगा। And this is the topic जिस टॉपिक में भर भर के क्वेश्चन आया है, आता है एंड आएगा। तो एक ऐसा टॉपिक है जिसमें आप देखो, देखो आप ध्यान से देखो कि चाहे GATE देने गया, चाहे IES देने गया, चाहे PSU देने गया, जो एग्जाम देने गया, हर एग्जाम में इस टॉपिक से भर भर के क्वेश्चन आया है, आता है एंड आएगा। आदित्य क्लास हो रहा है, शुभ, सोधार रबॉय and Prabhat, Prabhat, Vikas, Vinayak and Sujit, Venkat, Venkat, Supriya, Deepak, everyone see see what happen, atomic structure, crystal structure, हम उसके बारे में बात करने जा रहे हैं। तो now our topic is simple and our topic is nothing but that is crystal structure. तो हमने Crystal Structure के बारे में सोच विचार करेंगे। अब आता है सर क्रिस्टलाइन मटेरियल क्या है ना। जैसे ही बोला जाता है क्रिस्टलाइन मटेरियल, सबसे पहले आपको समझ में आता है, बताओ ग्लास क्रिस्टल है कि आपका ग्लास जो है वो क्रिस्टल होता है कि जो मेटल है वो क्रिस्टल होता है। मैं दिखाता हूं आपको, तो क्या ये ग्लास क्रिस्टल है कि आपका ये जो मेटल है ये क्रिस्टल है? व्हिच वन इज क्रिस्टल? बोला सर देख के तो हमें लग रहा है ग्लास क्रिस्टल है। आपका भ्रम है, ये आपको ट्रांसपेरेंट दिख रहा है, this is transparent, this is not crystal. इसका नाम है एमोर्फस। बोला कौन सा फास, हमें तो क्रिस्टल दिख रहा है। भाई तुम्हारा जो आंख है, भगवान ने इंसान को आंख क्यों दिया कि जाओ पेड़ में एक आम लटक रहा है जाके खा लो। अब उस आंख से क्रिस्टल देख लोगे, जो देख रहे हो ये देख रहे हो ट्रांसपेरेंट, एंड ये जो देख रहे हो ये है ओपेक। ओपेक मतलब क्या होता है? ओपेक मतलब क्या होता है ना, इसमें लाइट पास नहीं कर रहा है, इससे लाइट पास कर रहा है। ये देख रहे हो, अगर हम इसको क्रिस्टलोग्राफी में डाल दे, क्रिस्टलोग्राफी में एक्सरे भेज के हमें डिफ्रैक्शन पैटर्न देखना पड़ता है, तब जाके देखोगे अच्छा ये ग्लास जो है इसका एटम कोई भी ओरिएंटेशन में बैठा है, किसी का ओरिएंटेशन का कोई माँ बाप नहीं है, इसलिए इसका नाम होता है एमोर्फस। कौन सा फास? एमोर्फस, जिसका क्रिस्टल में कोई, कोई मतलब जो एटम्स का ओरिएंटेशन है उसका कोई माँ बाप नहीं है। बट अगर आप बोलोगे मेटल, इसको जब क्रिस्टलोग्राफी में डालोगे तब आपको दिखेगा नहीं इसका एटम एक पर्टिकुलर फैशन में ओरिएंटेड है, इसलिए उसको बोला जाएगा क्रिस्टलाइन मटेरियल। तो सबसे पहला पॉइंट है जो क्रिस्टलाइन मटेरियल होता है उसका एटम्स जो होगा वो आपका एक पीरियडिक एरे में रहता है, मतलब फाइनली मतलब ऐसे एक पर्टिकुलर ओरिएंटेशन में रहता है। मतलब सर कैसे ओरिएंटेशन, सर कैसे orientation? Glass is amorphous, yes yes Supriya, glass is amorphous and metal is crystal. तो इसका कारण क्या है ना, कारण यह है कि जब आप देखोगे कि सर हमारा जो मेटल है, चलो थोड़ा सा कलरफुल लिया जाए, हमारा जो मेटल है मान लो उसका एक एटम ऐसा है, दूसरा एटम ऐसा है, दूसरा एटम ऐसा है, तीसरा एटम ऐसा है, चौथा एटम ऐसा है, तो ऐसा है। तो इसमें क्या होगा, आप उसके बाद बगल वाला एटम ऐसे बैठा है, इसके एटम ऐसे बैठा है, इसके एटम ऐसे बैठा है, तो आप देखोगे एक पर्टिकुलर पैटर्न फॉलो करके ये एटम बैठ रहा है। तो इसके चक्कर में ये जो चीज बनेगा इसको हम बोलते हैं ग्रेन। क्या बोलता है? दाना। हिंदी में बोलो दाना, ग्रेन, एक ग्रेन, उसके अंदर में सारे एटम है। तो ये चीज कब होगा? बोला सर ये तब होगा जब हमारा मेटल क्रिस्टल होगा। क्या सिर्फ मेटल ही क्रिस्टल होता है? पता नहीं, कभी-कभी कुछ सिरामिक भी क्रिस्टल होता है, कभी-कभी कुछ प्लास्टिक भी क्रिस्टल होता है, but yes mostly metal crystal है एंड कुछ सिरामिक क्रिस्टल होता है एंड कुछ, आ, कुछ, आ, प्लास्टिक भी क्रिस्टल होता है, बट ऐसा नहीं सारे मेटल क्रिस्टल होगा। तो क्या होगा ना, एक crystalline material is one in which the atoms are situated a repeating और periodic array over large atomic distances, that is long range order exist. तो आपका Crystal Structure होने के लिए ये चीज जरूरी है।
जैसे ही बोलेगा Crystal Structure, सबसे पहले, सबसे पहले हमारा जो दिल का आरमा होता है कि सर Crystal Structure में हमें जो सोच विचार करना होता है, Crystal Structure में हमें जो सोच विचार करना होता है वो क्या है? बोला सर क्रिस्टलाइन मटेरियल, उसके बारे में तो हमने सारी बात बोल ही दिया अभी। तो crystal structure, we are interested to, we are interested in crystal structure, उसमें क्या होता है? बोला sir some properties of crystalline solids depends on the crystal structure. ये सब सारे बात जो है आप फालतू इंग्लिश इंग्लिश हो जाएगा, हम सीधा हमारा टू दी पॉइंट जहां पे पॉइंट है उसमें पहुंचते हैं। एटॉमिक हार्ड स्फीयर मॉडल मैं आपको सुबह जो दिखा रहा था, ये आपका एक एक एटम को ऐसे एक एक स्फीयर मान लिया गया। इस मॉडल का नाम है atomic hard sphere model. Atomic hard sphere model, इसका नाम है एटॉमिक हार्ड स्फीयर मॉडल। अब क्या है, बोलता है सर फॉर, फॉर डिस्क्राइबिंग, जो हम इसको क्यों कर रहे हैं, बोला सर फॉर डिस्क्राइबिंग, जो आपको समझना है, for describing crystalline structure that is atoms और आयंस, इस बात को खून में घुसाए। अभी जस्ट कल से कौन सा एग्जाम का कुछ बंदा क्वेश्चन भेजा है, उसमें क्या क्या बोला, एफसीसी स्ट्रक्चर में कितना आयंस होता है, एफसीसी स्ट्रक्चर में कितना आयंस होता है, ये क्वेश्चन आया है। एफसीसी स्ट्रक्चर में कितना आयंस होता है, आयंस कौन सा क्या है, क्या है आयंस। अब वो आयंस लिखा है, कुछ लोग समझ नहीं पा रहा है कि वो एटम्स है। देखो मंडल का नोट में एवरीथिंग लिखा होता है। आप अगर मंडल का नोट पढ़ लिया तो आपने दीन ई इलाही पढ़ लिया। दीन ई इलाही का मतलब क्या है ना, मंडल जो भी दुनिया में किताब था, जितना भी अच्छा बुक था, जो भी रिसोर्स था, सारे को कंसल्ट करके ऐसे मटेरियल बना देता है। उसके चक्कर में क्वेश्चन आया था अभी, अभी कौन सा एग्जाम में आया था बताओ, जो चार फोर आयंस था, फोर आयन सुप्रिया, एग्जाम का नाम क्या है, मैं थोड़ा भूल रहा हूँ, उसमें कुछ ए ई करके कुछ एग्जाम था, बहुत लंबा सा बड़ा नाम था उसका एग्जाम का, ठीक है। तो उस पेपर में क्या किया, बंदा, बंदा को पूछा गया कितना आयंस है। अब बंदा पगला जा रहा है कि आयंस लिखा है और क्वेश्चन में तो हम एटम्स पढ़े हैं। भाई जो ये जो हार्ड स्फीयर मॉडल में ये जो एक गोल गोल चीज है, इसका नाम क्या है? बोला सर इसी का नाम एटम है और इसी का नाम आयन है। अगर आप बोलोगे इसी का नाम एटम है, इसी का नाम आयन है, तो इसके चक्कर में जितना एटम्स है और आयन्स है are thought of a being solid sphere having well defined diameters. This is termed as atomic hard sphere model in which sphere representing near, nearest neighbor atoms touch one to another. इसमें अगर ध्यान से देखो कि जैसे भी हमने Crystal Structure बनाया, एक एटम दूसरे से टच कर गया, एक एटम दूसरे से टच कर गया, तो इसके चक्कर में यहाँ भी अगर देखोगे एक एटम, सारे एटम दूसरे से टच करके बैठा है। बोला सर नहीं, यहाँ पे तो, यहाँ पे तो टच नहीं है।
भाई यहाँ से देखो, यहाँ से इसके साथ इसका टच है, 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 सारे का टच करके बैठा है। तो ये जितना भी एक से दूसरे को टच करके बैठता है, जितना भी एक दूसरे से टच करके बैठता है, उसका मॉडल को हम मॉडल से हम Crystal Structure पढ़ते हैं। अच्छा, इसका मतलब हमें इस मॉडल को यूज करके एटॉमिक स्ट्रक्चर, Crystal Structure समझना पड़ता है। इस एटो, इसको यूज करके एटॉमिक स्ट्रक्चर, Crystal Structure समझना पड़ता है। एंड वो समझने का बात ये हो रहा है एटॉमिक हार्ड स्फीयर मॉडल। कौन सा model? Atomic hard sphere model. तो हम लोग जो सोच विचार कर रहे हैं वो है एटॉमिक हार्ड स्फीयर मॉडल। तो हमारा दिल का आरमा है एटॉमिक। तो एक क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होने के लिए कुछ चीज है जो हमें सेटिस्फाई करना बहुत जरूरी है। बोला सर क्या क्या चीज है, मैं थोड़ा सा बाहर चला जाता हूं तो आपको पता चल जाएगा, दिख जाएगा। देखो क्या क्या चीज है, मतलब इसमें क्या क्या चीज है। इससे आ रहा है क्या लाइट? हाँ, इसको बंद कर देता हूं। तो अगर बोला जाए सर क्या क्या चीज है ना, आप बोलोगे सर अगर Crystal Structure होना है ना तो उसके लिए स्टेबल Crystal Structure, एक्चुअली जो भी मेटल है वो स्टेबल Crystal Structure का ही होता है। उसके लिए क्या होना चाहिए ना, क्रिस्टल आर इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल। आप ऐसे एक मेटल को टच किया और आपको बिजली का झटका लगा, ऐसा कभी हुआ? और सर वो तभी होगा जब बिजली से कनेक्टेड रहेगा। नहीं, मैं वो नहीं बोल रहा हूँ, कनेक्टेड नहीं है, ऐसे ही ऐसे ही क्रिस्टल रखा था, एक बोतल रखा था और आपने टच किया, आपको झटका लग गया। बोला ऐसा नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता ना, इसका कारण है क्यों, इसके अंदर तो भर भर के इलेक्ट्रॉन है, इसके अंदर तो भर भर के इलेक्ट्रॉन है, भर भर के प्रोटॉन है, तो क्यों नहीं हो रहा है? बोला सर जो क्रिस्टल बनता है that crystal must be electrically, electrically neutral, the crystal structure must be electrically neutral. Electrically neutral होना बेहद जरूरी है। ये खोबड़ा में घुसे, आज तक आपने कोई भी मेटल को टच किया, दुनिया में जो भी मेटल को टच किया, मेरे पास एक चाकू भी है, इसको, इसमें भी मेटल है, क्या इसको टच करने से क्या बिजली लगेगा, क्या झटका लगेगा क्या? पता नहीं। इसका मतलब इलेक्ट्रिकल स्टेबल है। Ion, ion repulsion is minimised. Actually दुनिया में वही चीज स्टेबल है जिसका एनर्जी कम है। तो यहाँ पे आयन आयन का रिपल्सन मिनिमाइज कर दिया गया। The ion और atomic crystal are packed as closely as possible under the constant of specific bonding. आपको जो मैं बात बता रहा था कि यहाँ पे भी एक एटम से दूसरा एटम कॉन्टैक्टेड है, यहाँ पे भी एक एटम से दूसरा एटम कॉन्टैक्टेड है, लेकिन दोनों का कांटेक्ट का तरीका अलग है। तो इसमें जितना क्लोजली पैक हो सकता है इसमें भी है, जितना इसमें हो सकता है उसमें भी है, लेकिन इसमें इस एटम से थोड़ा डिस्टेंस दिखेगा, इसमें इस एटम से डिस्टेंस नहीं दिखेगा। पता नहीं, ये अलग-अलग जो Crystal Structure होता है उसके हिसाब से एटम का पैकिंग होगा, बट यस जो देखोगे उस पर्टिकुलर पैटर्न के लिए वो क्लोज होगा। And the free energy of the system become minimum and that is the crystal structure जो आपको सेटिस्फाई कराना है, तभी जाके काम हो पाएगा। आप जाके मेरा एक टेबल है, that is Mondal's table. वो टेबल में जाने से पहले हमें कुछ टर्म चाहिए। एक होता है लैटिस। लैटिस मतलब होता है three dimensional array of points coinciding with the atomic position और स्फीयर सेंटर। ना क्या स्फीयर सेंटर? ना एक्चुअली ये जो मैंने इस चीज को बोल रहा हूं कि ऐसा मेरा मॉडल है, इसका नाम क्या है ना, इसका नाम है हार्ड स्फीयर मॉडल। मैंने इसको ड्रॉ कर रहा हूं इस तरह से, मैं ड्रॉ कर दे रहा हूं, इसको ड्रॉ कर दे रहा हूं ऐसे एटम। बोला सर मैं आपने ड्रॉ कर रहा है यूं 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 ड्रॉ करके मैं क्या कर रहा हूं, यहां पे मेरा एक एटम है, यहां पे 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 एक एटम है। थोड़ा सा अंदर की तरफ भी चले जाओ, और यहां पे भी हमारा एक एटम है। आप बताओ ये दोनों मॉडल में डिफरेंस क्या है? मेरे हाथ में जो मॉडल है और मैंने जो ड्रॉ किया है, दोनों मॉडल में डिफरेंस क्या है? बोला सर ये मॉडल का नाम है हार्ड स्फीयर मॉडल, इसमें एक एक एटम एक एक स्फीयर रिप्रेजेंट कर रहा है, और ए मॉडल का नाम क्या होता है, लैटिस वाला मॉडल। लैटिस मतलब है सिर्फ ये जो एटम है इसका सेंटर को हमने ऐसे रिप्रेजेंट कर दिया, ये जो पिंक पिंक एक ब्यूटीफुल कलर से रिप्रेजेंट किया, पिंक पिंक ब्यूटीफुल कलर से रिप्रेजेंट किया, ये आपका आठ एटम है, तो आठ एटम को हमने इस तरह से रिप्रेजेंट किया, इसका नाम हो जाएगा लैटिस। अच्छा, मतलब ये भी एक मॉडल है जिसका नाम हार्ड स्फीयर मॉडल है, ये भी एक मॉडल है जिसका नाम होता है लैटिस वाला मॉडल है। तो खोबड़ा में घुसे, बाद में लोचा पैदा होता है, ये क्या है ये क्या है, दोनों में डिफरेंस क्या है? भाई ये हमारा एटम पूरा साइज का मैं दिखा रहा हूं, उसका रेडियस पूरा साइज का दिखा रहा हूं, एंड ये जो चीज है सिर्फ लैटिस पॉइंट दिखा रहा हूं। भाई लैटिस पॉइंट का मतलब है जो एटम है उसका सिर्फ सेंटर को जोड़ा, तो ऐसे करके एक बिंदु बना दो, ऐसे करके बिंदु बना दो, वो आपका सेंटर सेंटर समझा, समझा देगा। इसमें मतलब lattice means a three dimensional array of points coinciding with the atom position और स्फीयर का सेंटर, जो हमारे हाथ में स्फीयर है उसका सेंटर। तो ये ध्यान रखें कि जब किताब देखोगे आइदर तो आपको दिस मॉडल मिलेगा, नहीं तो दिस मॉडल मिलेगा। बंदा आज तक तो पता नहीं कर पाया दोनों डिफरेंट है, ठीक है सौरभ, बंदा आज तक पता नहीं कर पाया कि ये दोनों डिफरेंट है। ये भी आपका एक तरीका है जिसका नाम होता है हार्ड स्फीयर मॉडल है, और ये भी आपका एक तरीका है जिसका नाम होता है लैटिस वाला पॉइंट है, जिसका नाम होता है लैटिस वाला पॉइंट है, ये भी एक तरीका है। तो आपके सामने ऐसे दो तरीका आता है, आपके सामने ऐसे दो तरीका आता है जिसमें सोच विचार करना है। एक बात हो रहा है अभी यूनिट सेल क्या है, कि आपको बोला गया मेरा इस बिल्डिंग बनाना है, I have to make one building. आप क्या करते हो, एक ईंटा रखो, दूसरा ईंटा रखो, तीसरा ईंटा रखो, चौथा ईंटा रखो, ऐसे एक के बाद एक के बाद एक ईंटा रखते जाओगे, ब्रिक रखते जाओगे, तब होगा आपका बिल्डिंग। बोला ये हम क्या करेंगे क्रिस्टल में, जैसे ये जो आपका हार्ड स्फीयर है इतना भी हमें नहीं चाहिए, पूरा हार्ड स्फीयर इतना भी नहीं चाहिए, हम इसका मिडल से ऐसे एक छोटा सा चीज काटेंगे। बट अगर हम देखेंगे पूरा आपका मेटल इसी का रिपीटेशन से बन रहा है, मतलब इसका नाम होगा यूनिट सेल। तो इसके बाद हमने दूसरा यूनिट सेल रखा, दूसरा यूनिट सेल रखा, ऐसे करते करते अगर पूरा मैं यूनिट सेल रख दूंगा पूरा क्रिस्टल बन जाएगा। तो एक एक दूसरा यूनिट सेल, ऐसा आपका तीसरा यूनिट सेल, इसके ऊपर रखा तीसरा यूनिट सेल, इसके ऊपर रखा चौथा यूनिट सेल, ऐसे करके मैंने यूनिट सेल रखता जाऊंगा तो ये पूरा क्रिस्टल बन जाएगा। तो ये यूनिट सेल क्या है ना, यूनिट सेल एक छोटा सा आपका रिप्रेजेंटेशन है जिसमें सब कुछ इसमें रहता है। मतलब क्या सब कुछ रहता है ना, इसी का रिपीट करता जाऊंगा तो पूरा क्रिस्टल बन जाएगा, इसी का रिपीट करता जाऊंगा तो यूनिट सेल के अंदर कितना भी नंबर ऑफ एटम हो सकता है, लेकिन ये यूनिट सेल बार बार रिपीट होता रहेगा। मतलब सर एक छोटा सा वीडियो दिखा देते तो और अच्छा होता। Yes I am here to आपको एक वीडियो शो करता हूँ, वीडियो दिखाता हूँ, ठीक है, तो जिससे आपको पता चल जाएगा कि यूनिट सेल से कैसे हमारा क्रिस्टल बनता है, ठीक है, आपका यूनिट सेल से कैसे क्रिस्टल बनता है वो देखना बहुत जरूरी है। या दिस इज यूनिट सेल। अगर आप देखो, अगर आप देखो कि एक यूनिट सेल है, उसके बाद और एक यूनिट सेल है, और एक यूनिट सेल है, और एक यूनिट सेल है, हम जोड़ते जा रहे हैं, जोड़ते जा रहे हैं, जोड़ते जा रहे हैं, जोड़ते जा रहे हैं, जितना नंबर ऑफ यूनिट सेल है जोड़ते जाएंगे तो पूरा क्रिस्टल बन जाएगा। तो मैंने आपको हाथ से कर करके दिखा रहा था, यहाँ पे एनिमेशन से दिखा दिया गया, एनिमेशन से कि यहाँ पे कौन सा मॉडल है। Yes yes Vinayak, yes this is lattice model. हमने लैटिस मॉडल से बात किया यहाँ पे, ये जो आपको वीडियो दिखा है इसमें लैटिस मॉडल से बात किया, ये जो आपको वीडियो दिखा है इसमें लैटिस मॉडल से बात किया। तो अगर हमने देखा लैटिस मॉडल से, this is one unit cell, this is another unit cell, this is another unit cell, this is another unit cell, ऐसे अनदर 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 यूनिट सेल भरते भरते जाओ तो जैसे नंबर्स ऑफ यूनिट सेल भर दोगे, जैसे numbers of unit, this is one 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 ऐसे करके भरते जाओगे तो टोटल क्रिस्टल बन जाएगा। तो व्हाट इज यूनिट सेल, आप यहाँ पे यहाँ से बताओ देखिए कि व्हाट इज यूनिट सेल. बोला सर यूनिट सेल का मतलब है उसी क्रिस्टल का मिनिमम एक छोटा सा पार्ट है जिसका बार बार रिपीटेशन हुआ है, उसी का मिनिमम एक छोटा सा पार्ट है जिसका बार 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 रिपीटेशन हुआ है, जिसका बार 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 रिपीटेशन होता है, उसका नाम होता है यूनिट सेल। तो आप बताओ फिर यहाँ पे अंग्रेजी क्या लिखा है ना, देखो अगर आपने एक बार देख लिया आप अंग्रेजी खुद बता सकते हो, खुद लिख भी सकते हो, ऐसे नहीं कि अंग्रेजी रटना है, ठीक है। यहाँ पे मंडल से पढ़ने का एक ही फायदा है कि आपको ऐसा नहीं लगता है कि आप पढ़ लिया उसके बाद रटना है।
एंड बाकी जहां से भी पढ़ोगे से आपको रटना रटना। Unit cell, unit cell is the smallest repeatable entity that can be used to completely present a crystal structure. It is the building block of the crystal structure. बहुत अच्छा लगा सुन के, बट ऐसे अच्छा लगने से रटना पड़ेगा ना। और मंडल से पढ़ने के बाद ब्रेन में लोड नहीं आता है, बोलेगा हाँ वही तो आता है। यूनिट सेल क्या है? आप बोलोगे सर यूनिट सेल मतलब होता है is a smallest repeatable entity. जो यूनिट सेल है मंडल के हाथ में ये यूनिट सेल है और ये हार्ड स्फीयर मॉडल है, दोनों बड़ा अलग चीज है। ये हार्ड स्फीयर मॉडल है और ये आपका यूनिट सेल है, दोनों अलग चीज है। ये हार्ड स्फीयर मॉडल मतलब होता है हमने रिप्रेजेंट किया एटम को ऐसे हार्ड स्फीयर से, और यूनिट सेल का मतलब है इसको रिपीट करता जाऊंगा तो हमारा पूरा क्रिस्टल बन जाएगा। इसका और एक रिपीट करो और एक लगा दो, इसका और एक रिपीट करो और एक लगा दो, जैसे और एक रिपीट करते जाओगे लगाते जाओगे तो आपका पूरा क्रिस्टल बन जाएगा। तो इसका डेफिनेशन क्या होगा? बोला सर डेफिनेशन नहीं होगा repeatable entity that may that can be use to completely represent a crystal structure and it is it is the building block of the crystal structure. मेरे हिसाब से आपको खून में आप घुस गया कि यूनिट सेल क्या होता है। मतलब हाँ सर यूनिट सेल घुस गया दिमाग में, कैसे होता है ना? बोला सर वो जो आपका जो एटा, ये जो आपका ऐसे करके ऐसे करके स्फीयर मॉडल है उसको भी नहीं है, ये भी नहीं है, हमें ये इसको काट काट के इसको टुकड़ा करना पड़ता है, करके हमें ऐसे यूनिट सेल बनाना होता है, ऐसे यूनिट सेल बनाना होता है। तब जाके पता चला कि जिसको रिपीट करने से वो पूरा बन जाएगा। और अगर आपको देखने का इच्छा था तो मैंने जो बताया था अभी एक वीडियो दिखा भी था, दिखाया भी था, उससे भी हो जाएगा। Unit cell for most crystal structure are parallelepiped और prism having three sets of parallel faces. ये सब हमने बताएंगे कि क्यूब होता है, कौन कौन सा स्ट्रक्चर होता है, उस हम बाद में बात करेंगे। तो पहले तो हमारा दिमाग में घुसे यूनिट सेल क्या है, what is unit cell. आप जाके यूनिट सेल के बारे में और भी जो बात है ये सब, ये सब जो है अंग्रेजी है, अंग्रेजी करने का जरूरत नहीं है, जो मैंने बोला वही है यूनिट सेल। आप जाके हमें आ, इसका क्या क्या चाहिए, हाँ इसका क्या क्या चाहिए, यूनिट सेल का क्या क्या चाहिए। बोला सर यूनिट सेल के अंदर भी आपका एटम होता है, और अगर एटम होता है तो हमें उसका रेडियस चाहिए। किसका रेडियस चाहिए? यूनिट सेल के अंदर जो एटम होगा, एटम का पार्ट होगा, उसका हमें ऐसे ऐसे उसका यूनिट सेल के अंदर जो पार्ट होगा हमें उसका ऐसे वो चाहिए, मतलब ऐसे क्या वो चाहिए ना, उसका जो है हमें रेडियस चाहिए। इस एटम का, जिस एटम से यूनिट सेल बना है उसका हमें रेडियस चाहिए, तो उस रेडियस को हम बोलते हैं atomic radius, that is R. ठीक है, cell dimension that is lattice spacing A B C. A B C का मतलब होता है जो आपका यहाँ चीज है, जैसे ए ए ए हो सकता है, ए बी सी हो सकता है, ए ए सी हो सकता है, तो अलग अलग चीज हो सकता है। मतलब जो क्यूब है क्यूब टाइप का ही है, पर इधर वाला ए, इधर वाला बी, इधर वाला सी, अलग अलग वेरी कर सकता है, तो उसके चक्कर में आपका होगा। एंड उसके साथ साथ ए बी सी जो एक्सिस होगा उसका एंगल भी चाहिए।
And number of atoms per unit cell, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो नंबर ऑफ एटम्स है, एक एटम के अंदर कितने यूनिट सेल है। And coordination number C N, closest neighbour neighbouring atom और atomic radius, the atomic packing factor APF, मतलब ये सब सारे हम एक एक करके बात करेंगे। लेकिन अभी इतना समझना नहीं है, इतना समझना नहीं है क्या कोऑर्डिनेशन नंबर है, क्या एटॉमिक फैक्टर है, उसके बारे में हम थोड़ा बाद में बात करेंगे, ठीक है। इसमें क्या हो रहा है कि इसमें वन नोट में इसका लोड करने में टाइम लग रहा है। हाँ, ये आपके सामने जो मॉडल दिखा रहा है, ये मॉडल दिखा रहा है कौन सा, मतलब सर लैटिस वाला, कौन सा दिखा रहा है, लैटिस वाला। तो इसमें लैटिस वाला मॉडल दिखा रहा है, ठीक है। तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा मैं, अ, पीपीटी दिखाता हूँ, उसमें आपको ढंग से ये फटाफट लोड हो रहा है, इसका लोड होने में टाइम लग रहा है, तो I have to open that PPT. या जैसे मान लो ये लो, हम्म, जैसे मान लो ये हमारा सिंपल क्यूबिक, मतलब सर सिंपल क्यूबिक मतलब जो मेरे हाथ में है ये, तो this is a simple cubic structure. आपके सामने जो दिख रहा है this is simple cubic structure. ये एटम्स है, मेरे हाथ में जो एटम्स है वही है। आपने बोला इसका जो सेंटर है, इसका सेंटर है, इसका सेंटर है, इसका सेंटर है, ये आटो का सेंटर से काटो, काट के इसका यूनिट से निकालो। आप जब यूनिट से निकाला तब जाके इसका ऑटो सेंटर से काटा, तो ये आपका सेंटर, आपका ये आपका सेंटर, ये आपका सेंटर, सेंटर से काटा, काट के ऐसे यूनिट से निकाल लिया, तो ये बन गया आपका यूनिट सेल। आप खोपड़ा में घुसा यूनिट सेल क्या है? आप खोपड़ा में घुसा यूनिट सेल क्या है? मतलब सर यूनिट सेल का मतलब है कि आपने ये जो आपके हाथ में है पूरा मॉडल है, ये पूरा मॉडल है, मतलब पूरा मॉडल हमें नहीं चाहिए, हमें सिर्फ उसका रिपीटेबल एंटिटी चाहिए। तो रिपीटेबल एंटिटी क्या होगा कि ये जो आपका एट एटम्स है उसका इसका सेंटर, इसका सेंटर, ये सारे का सेंटर को हमने जोड़ा, जोड़ के काट दिया, काटने के बाद जो चीज मिला वो हमारा यूनिट सेल हो गया। इसका नाम है सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर। कौन सा स्ट्रक्चर? Simple cubic structure. थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ता हूं, अब दिमाग में घुसेगा चीज, ठीक है। सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर, तो सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर होने से क्या फायदा होता है कि इसका इधर वाला जो चीज होगा वो होगा ए, इसका इधर वाला जो चीज होगा ये होगा ए, इस तरफ वाला जो डिस्टेंस होगा दिस इज ए, इस तरफ वाला जो डिस्टेंस होगा दिस इज आल्सो ए, इस तरफ वाला जो डिस्टेंस होगा दिस इज आल्सो ए। इसलिए इसका नाम होता है क्यूबिक। कौन सा बिक? कौन सा बिक? क्यूबिक। तो इसका नाम सिंपल क्यूबिक की है, क्यों है ना सिंपल क्यूबिक? इसलिए ऐसे एटम्स जो है सारे देखो, इसका जितना भी एटम्स है सारे एटम्स एक दूसरे से टच करके बैठा है, सारे एटम्स एक दूसरे से टच करके बैठा है, तो इसके चक्कर में इसका नाम है सिंपल क्यूबिक। एंड आप इमेज में देखो, मेरा मॉडल से हाथ से देखो, एक ही चीज दिख रहा है। And this is the simple cubic structure. And उसका सारा सेंटर को काट के, सारा सेंटर को काट के हमने ऐसे जोड़ दिया।
अब सवाल है, बताओ सर ये जो आपका क्रिस्टल सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर है, ये जो सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर है, इसका, इसका एक सेल के अंदर कितना एटम है? अगर ध्यान से देखो, अगर हम इसको एक आलू मान ले, किसको, एक एटम को, एक एटम को हमने ऐसे एक एटम को एक आलू मान ले, इसको पहले आधा करो। वेयर इज द कटर? ये तो आधा कटर है, जस्ट ए मिनट, हाँ मिल गया, थैंक यू। तो ये जो है कि ये हमारा कटर है, मैंने इसको आधा काट रहा हूं, ऐसे हाफ, ऐसे हाफ कटिंग कर रहा हूं, हाफ। देखो बोला सर अगर आपने हाफ काट दिया लेकिन ये मैच नहीं कर रहा है, ये मैच नहीं कर रहा है, बोला सर और हाफ कर दो, चलो और हाफ कर देता हूं। आलू काट रहा हूं ऐसे, आप देखो ऐसे, और हाफ कर देता हूं, और हाफ करने के बाद तब देखो क्या मैच कर रहा है। बोला सर आप भी नहीं मैच कर रहा है, ऐसे करके दिख रहा है, ये तो अलग ही चीज है। इसको और हाफ कर दो, आप मैच कर रहा है। बोलो ओ हो हो हो, ऐसा चीज दिख रहा है, देखिए ऐसा चीज दिख रहा है, दिस ऐसा चीज दिख रहा है, ऐसा ऐसा चीज दिख रहा है, यूं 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 यूं, ऐसा चीज दिख रहा है, देखो ऐसा ऐसा दिख नहीं रहा है। पूरा आलू ही लेके जाता हूं आपके सामने। आप देखो ये जो चीज है, ये हमारा आधा आलू, आधा एटम है, हाफ एटम है, ये उसका हाफ है, तो ये कितना है वन बाई फोर्थ। तो इसका हमने और दो टुकड़ा किया, कितना होगा वन बाई एट। तो अगर हम ध्यान, ध्यान से देखें तो ऐसे करके हमारा टोटल एटम था, ऐसे करके हमारा टोटल एटम था, this is the total atom, ऐसे करके हमारा टोटल एटम था। तो ये जो चीज है ये क्या है, बोला सर ये one by eight of this, one by eight of this, क्योंकि ये आपका आधा है, ये उसका वन बाई आधा मतलब वन बाई फोर है, और ये आपका वन बाई एट है। और इसमें जो दिख रहा है सर वन बाई एट का ही बराबर दिख रहा है, जितना भी दिख रहा है सारे वन बाई एट का बराबर दिख रहा है। तो इसमें जितना भी दिख रहा है वो सारे वन बाई एट का बराबर दिख रहा है। तो मेरे हिसाब से आपको पूरा खून में घुस गया, दिमाग में घुस गया कि इसमें एक एक चीज में एक एक वन बाई एट एटम है, अगर वन बाई एट एटम है लेकिन इसमें एट कॉर्नर है, इसमें एट कॉर्नर है, क्यों ना ये this one two three four five six seven आपका यहाँ पे दिख रहा है, पीछे एक है ना, ये पीछे भी एक ऐसे करके आलू बैठा बैठा ऐसे बैठा ना, इसके पीछे ऐसे करके इस तरह में ऐसे करके इसके अंदर में ऐसे बैठा हुआ है ना उधर अंदर में, तो इसके चक्कर में एट है। बोला सर इसका मतलब ये एक आलू का वन बाई एट है, एक एटम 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 का वन बाई एट है, ऐसे करके आठ कॉर्नर में बैठा है, पीछे एक है। बोला सर इसका मतलब आपका वन बाई एट करके आठ जगह में बैठा हुआ है, तो एक एटम होगा, वन एटम होगा, जो अभी वन एटम लिखा है, ठीक है। तो अगर आपको पूछा जाए बताओ सिंपल क्यूबिक में एक एटम में एक, एक क्यूबिक सेल में मतलब एक यूनिट सेल में कितना एटम है, आप बोलोगे ऐसे one by eight one by eight करके आठ कॉर्नर में बैठा है और वन बाई एट करके बैठा है, इसलिए एक एटम होगा। एंड यही क्वेश्चन आया है, आता है, आएगा। तो गेट हो, आईएएस हो, पीएसयू हो, दुनिया का जहां जाओगे, गेट हो, आईएएस हो, पीएसयू हो, दुनिया का जहां जाओगे एक क्वेश्चन भर भर के आया है, आता है एंड आएगा। ये जहां भी जाओ, गेट देने जाओ, आईएएस देने जाओ, पीएसयू देने जाओ। इसलिए मंडल का जुगाड़ क्या है ना, मंडल का जुगाड़ यहाँ पे क्या है, मंडल का जुगाड़ यहाँ पे मैंने एक टेबल बना दिया। Where is that table? या this is Mandal's table, ठीक है, this is Mandal's table. इस टेबल में जितना डेटा दिया है इस टेबल में, ये अगर आपने रट लिया तो आपका 90% क्वेश्चन गेट का, आईएएस का, पीएसयू का सॉल्व हो जाएगा। लेकिन मैं यही बात बताऊंगा कि अगर आपने रट लिया तो आप एग्जाम सेंटर में धुआं देखोगे, छह था आठ था, छह था आठ था, पांच था क्या था, मतलब इसके चक्कर में क्या होता है कि ब्रेन में लोड ना लेके ये टेबल ही हम रट, हम रटेंगे, बट लॉजिक से, एंड ऐसा लॉजिक से हम रटेंगे, ऐसा लॉजिक से हम रटेंगे कि आपको सारा खून में घुस जाएगा, सारा दिमाग में घुस जाएगा, सारा बात खून में घुस जाएगा विदाउट एनी लोड। तो अभी तक मैंने किसका बात किया? बोला सर अभी तक आपने, अभी तक आपने किसका बात किया ना, अभी तक मैंने इसका बात किया। थोड़ा कलर, थोड़ा ब्यूटीफुल कलर लिया जाए या तो अभी तक मैंने सिंपल क्यूबिक का बात किया। मैंने जो एन है कि एक इसके अंदर आपका N number of atom, total जो एटम है one by eight into eight, तो वन एटम है। तो इतना मैं पढ़ाया, क्या ब्रेन में कुछ लोड आया? ठीक है, आप बोले टॉप ऑफ द वर्ल्ड बोला मंडल सर आपका जुगाड़ से सब संभव है, जुगाड़ से, जुगाड़ से ही हो रहा है। आप देखो, आप देखो, अ, अनिरुद्ध, जो जुगाड़ हम बता रहा है कि भाई हम अभी सिर्फ सिंपल क्यूबिक का बात कर रहा है और सिंपल क्यूबिक का बात कर रहा है तो ऐसा केस है, सिंपल क्यूबिक का बात कर रहा है तो ऐसा केस है, तो इसका कितना होगा ना, ये आपका वन एटम होगा। अब ये कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है छोड़ दो, अभी बाद में पढ़ाऊंगा इसका बात। पहले हम पढ़ता है ए बाई आर क्या है, मतलब ए बाई आर, What is a ना, ये जो हमारा क्यूबिक स्ट्रक्चर है उसका इधर भी है, इधर भी है, इधर भी है, तीनों तरफ ए है। तो इसके चक्कर में जब आपका क्यूबिक स्ट्रक्चर होगा, आपका जब क्यूबिक स्ट्रक्चर होगा तब आपका जब क्यूबिक स्ट्रक्चर होगा, कहाँ गया दिस, जब क्यूबिक स्ट्रक्चर होगा तब जाके आप बोलोगे सर इसमें क्या होता है क्यूबिक स्ट्रक्चर के केस में, ये जो चीज है इधर वाला ए, इधर वाला भी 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 ए, चारे ए ए ए ए, सब कुछ ए ए ए है। बताओ इस ए का वैल्यू कितना है? बोला सर ए आपका रेडियस है, इसका रेडियस आर है, इसका रेडियस आर है, अगर दो आर जोड़ दिया ए हो जा रहा है। बोला हाँ सर हो तो जा रहा है। अगर हमने यहाँ का रेडियस जोड़ दिया, यहाँ का रेडियस जोड़ दिया, तो ये आपका रेडियस जोड़ दिया, टच करके बैठा है, ये आपका टच करके बैठा है, इसका रेडियस जोड़ दिया, रेडियस जोड़ दिया, टोटल तो इसका डिस्टेंस ए है ना, तो ये दोनों का रेडियस जोड़ने से हो जाए, this is radius, this is radius. तो आप बोलोगे sir A equal to two R हो रहा है, A equal to two R हो रहा है, तो आपका ए बाई आर कितना होगा ना, A by R equal to two होगा, A by R equal to two होगा। तो आपको क्या मिला? बोला सर इन दिस केस हमें जो मिला है that is A by R, इसका वैल्यू टू हो जाएगा। क्या ब्रेन में लोड आया? क्या ब्रेन में लोड आया? नहीं, नहीं आएगा, जिंदगी में नहीं आएगा, जिंदगी में नहीं आएगा। मंडल से पढ़ेंगे तो जिंदगी में लोड नहीं आएगा, आपको खोपड़ा में घुस गया। तो मैंने आपको बताया कि कैसे वन एटम है एंड कैसे ए बाई आर का वैल्यू टू है, कैसे ए बाई आर का वैल्यू टू है, A equal to two R है, ठीक है, A, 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 A by R equal to two है। मतलब उतना भी क्यों रटे, हम तो सीधा देखेंगे सर आपका ए बाई आर टू है, क्योंकि आपको दिख रहा है कि ए रेडियस ए रेडियस जोड़ दो, दो रेडियस जोड़ दो तो हो जाएगा आपका टू आर। आप जुगाड़ लगा, बोला सर ये तो हो गया सिंपल क्यूबिक, आप थोड़ा सा आगे बढ़ो, अभी आगे आगे बढ़ो, आगे बढ़ के बोलो कि आपका बीसीसी स्ट्रक्चर कैसा होता है, बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक। आप बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक का मतलब होता है कि ऐसा चीज, ये मेरे हाथ में जो मॉडल है ये, चलो आपको दिखाता हूं सामने से एकदम क्लोज सी, क्लोजली दिखाता हूं। देखो क्लोजली मतलब कैमरे के सामने मुझे जाना पड़ेगा, हाँ या आप दिख रहा है, आप दिख रहा है क्लोजली। आप ध्यान से देखो कि इस एटम के साथ इस एटम का कांटेक्ट नहीं है, लेकिन बीच में एक सेंटर में एटम है, वो इसके साथ कॉन्टैक्टेड है, इस सेंटर वाला एटम के साथ इसका कॉन्टैक्टेड है और इस कॉर्नर वाला का इसका कॉन्टैक्ट है, कॉर्नर कॉर्नर में कॉन्टैक्टेड है। अगर ध्यान से देखो कॉर्नर कॉर्नर में कॉन्टैक्टेड है, ये जो कॉन्टैक्टेड है सारे कॉर्नर कॉर्नर में कॉन्टैक्टेड है। ये आपका एटम है, इसके साथ इस एटम का कॉन्टैक्ट नहीं है। तो बोला सर सिंपल क्यूबिक में ना, सिंपल क्यूबिक में ऐसे था, सिंपल क्यूबिक में ऐसे था कि इस एटम से कॉन्टैक्टेड था, अब नहीं है। ये जो बॉडी सेंटर में रहने के कारण वो बॉडी में जो एटम बैठा हुआ है उसके साथ ऑटो का कॉन्टैक्टेड है। देखो बॉडी में जो बैठा है उसके साथ ऑटो काट कॉन्टैक्टेड है, बॉडी में जो बैठा हुआ है उसका ऑटो काट कॉन्टैक्टेड है। अब यही चीज को हम यहाँ पे रिप्रेजेंट करने जा रहा है, इसी चीज को यहाँ पे समझाने जा रहा है, इसी चीज को हमने यहाँ पे रिप्रेजेंट करने जा रहा है। बोला सर अगर लैटिस वाला पॉइंट से बताओगे, लैटिस वाला, लैटिस वाला, तो ये जो आपका एक एटम है ये बन जाएगा एक बिंदु, तो ये बन गया एक बिंदु। ए वाला जो एटम है ये बन जाएगा एक बिंदु, ये वाला एटम एक बिंदु, ये वाला एटम एक बिंदु। तो आपका क्या हो गया कि सारे एक एक एटम करके बन गया एक एक बिंदु। जितना भी एटम था सारे एटम, पता नहीं क्या क्या हो जाता है, तो जितना भी एटम था सारे एटम, ए बन गया एक बिंदु, ठीक है, एनोटेशन हमें चाहिए भाई, तो ए बन जाएगा एक बिंदु, चलो उसको छोड़ दो, बिंदु बनाने में वो बार बार वो हो जा रहा है। तो this is one point, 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 and बीच में एक आ गया एटम। बोला सर ये अगर हार्ड स्फीयर मॉडल में दिखाओगे तो ऐसा होगा, तो कलरफुल किया गया जिससे आपको देखने में दिक्कत ना रहे। बीच में एक एटम घुस गया, तो बीच में एक एटम घुस गया। अब बीच में एक एटम घुसने के कारण क्या हुआ? बोला सर बीच में एक एटम घुसने के कारण ऐसा हाल है कि ये जो इसको मिला वन बाई एट, इसको मिला वन बाई एट, तो आटो कर्नर से आपका वही एक एक पीस मिला, वही एक एक पीस मिला जो हमारा ये आधा था, ये हमारा इसका आधा था, इसका ये और इसका आधा था, मतलब इसका वन बाई एट था, वन बाई एट था, एंड सारा मिला के आपका वन बाई फोर था, सारा मिला के आपका एक एटम था। एंड एक एटम को हमने काटा, पहले दो काट किया, उसके बाद एक और दो काट किया, और दो काट किया, तो one by eight, one by eight atom हमारे पास है। तो बोला सर ये जो चीज है आपका one by eight, one by eight, one by eight, one by eight करके आठ तो है ही, बोला नहीं सर सात दिख रहा है भाई, पीछे और एक है, टोटल कितना आठ है, और बीच में घुस गया अलग, बीच में घुस गया अलग, पूरा के पूरा तो उसी यूनिट सेल के अंदर है। ये जो बीच वाला एटम है पूरा तो यूनिट सेल के अंदर है और पूरा के पूरा यूनिट सेल के अंदर है। देखो ये जो बीच वाला एटम है पूरा के पूरा यूनिट सेल के अंदर है, उसके चक्कर में पता चला, मतलब उसके चक्कर में पता चला बीसीसी स्ट्रक्चर जब होता है ना, उस बीसीसी स्ट्रक्चर में एक यूनिट सेल के अंदर में, एक यूनिट सेल के अंदर में दो एटम होता है। एंड I am sure अब आपको समझने में कोई तकलीफ नहीं है कि इसमें एक यूनिट सेल के अंदर में बॉडी सेंटर में दो एटम कहां से आया, एक यूनिट सेल के अंदर में दो एटम कहां से आया। क्या सौरभ? सौरभ कुछ लोग जानते भी थे, रटे भी थे, रटे भी थे सौरभ, अब तो खून में घुस गया कि हम जिंदगी में भूलने का कोशिश भी करें तभी नहीं भूल सकते। मैं अगर जिन, जिंदगी में भूलने का कोशिश करूंगा Crystal Structure तभी नहीं भूल सकते, ऐसा जुगाड़ है मंडल के पास। सिर्फ यहाँ थोड़ी देखो तो इसके बाद क्या क्या खेल खेलेंगे, मतलब आपको खून में घुसा के छोड़ेंगे, आप निश्चिंत रहे। Crystal Structure को लेके जो डाउट आपका था जिंदगी में वो सारे खत्म कर देगा मंडल, इसमें मेरा गारंटी है। अब जाके बात हो रहा है सर इसमें है तो इसमें फोर कैसे आया, बोला उसका देखना चाहते तो उसका नाम होता है फेस सेंटर्ड क्यूबिक, उसका नाम होता है that is face centred cubic. Face centred cubic मतलब ऐसा, ये, ये तो बॉडी सेंटर्ड है, ये तो बॉडी सेंटर्ड है, फेस सेंटर्ड क्यूबिक है ऐसा। इसमें क्या हुआ, इसको देखना थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि मेरा जो ये बीसीसी स्ट्रक्चर एफसीसी स्ट्रक्चर था वो जितना आसान से दिखता है फेस सेंटर उतना आसान से दिखता नहीं है। मतलब चलो फिर भी मैं दिखाता हूं कि ये हमारा बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक है, this is body centred cubic, ऐसा हमारा बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक दिख रहा है, this is body centred cubic. आप देखो फेस सेंटर्ड, इस फेस में ये जो फेस है उसी में एक का सेंटर बैठा है, बैठा है। ये जो फेस है, ऐसे जो फेस है, दीस दीस दीस, ये चारों मिला के एक फेस पैदा किया, उसके सेंटर में एक बैठ गया ना, आप देखो ढंग से, दीस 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 मिला के चार, और इसके सेंटर में एक जगह बैठ गया। अगर आपने इमेज से देखोगे ये आपके सामने है, अगर इमेज से देखो बोर्ड में मिडल वाला देखो कि मैंने जो दिखा रहा हूं कि मेरा यहाँ एक एटम है, यहाँ एक एटम है, यहाँ एक एटम है, और बीच में सेंटर में बैठ गया। अगर इस फेस को देखोगे, बाकी फेस को, तो इसमें भी आपका यहाँ पे एक एटम है, यहाँ पे एक एटम है, यहाँ पे एक एटम है, यहाँ पे एटम है, यहाँ पे एक फेस में बैठ गया। तो ऐसे करके कितना फेस है, बोला सर एक क्यूब का छह फेस होता है, तो छह का छह फेस में एक एक एटम बैठ गया, छह का छह फेस में एक एक एटम बैठ गया। इसके फेस में बैठ जाने के कारण उसका नाम होता है फेस सेंटर्ड क्यूबिक। तो छह का छह फेस में बैठ गया, इसलिए इसका नाम होता है फेस सेंटर्ड क्यूबिक। अगर आप बोलोगे सर फेस सेंटर्ड क्यूबिक, तो इसके चक्कर में आपका ये सारे कॉर्नर में one by eight, one by eight, one by eight करके एटम था, और फेस सेंटर से काटने के कारण अगर आपने इसका यूनिट सेल ऐसे काटोगे, ये जो आपका एटम है उसका आधा पोर्शन आपका उसके अंदर आएगा। तो इसका आधा पोर्शन आया, इसका आधा आया, इसका आधा आया, छह तरफ से आधा आधा आ गया, ऐसे छह पीस आ गया, ऐसे छह पीस आ गया। जो हमारा आधा पीस है, आधा एटम है, आधा एटम का छह पीस आ गया। बोला सर आधा एटम का छह पीस आ गया तो कितना है, तीन। और आपका जो जो आठों कॉर्नर में वन बाई एट बैठा था, बोला उसका तो एक था ही, आठ कॉर्नर का तो एक था ही था, जो आठ कॉर्नर है, आठ कॉर्नर का तो एक था ही था। तो इसके चक्कर में अगर एफसीसी स्ट्रक्चर देखोगे, ऐसा चीज है कि आपका यहाँ से एक आधा वन बाई एट एटम है, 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 ऐसा आठ है, और छह फेस में ऐसे छह है, तो टोटल मिला के कितना होगा, बोला सर चार। तो ये क्वेश्चन अभी आया था, अभी किसका भी एग्जाम का बात कर रहे थे ना, अभी आया था, तो उसमें आंसर होगा चार, ठीक है।
उसमें आंसर, आंसर होगा चार। तो ये बात जो बात होगा सौरभ, ये बात होगा सौरभ, खुश रहो। आप जाके देखो मंडल का जुगाड़ है, क्योंकि हमें पता है बंदा को विजुअलाइज नहीं करोगे, कभी जिंदगी में एक बार देखा नहीं और बता रहे चार होगा चार होगा, अब कहां से पता लगा बंदा का चार होगा कि पांच होगा? भाई चार तो कॉमन सेंस है कि आपका यहाँ पे वन बाई एट है, वन बाई एट है, वन बाई एट है, चार, आठ, आठ कॉर्नर में वन बाई एट करके वन हो गया। अब one third one half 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 करके छह जगह में बैठा तो चार तीन हो गया, तो टोटल चार हो गया ना, मतलब टोटल चार हो गया, तब जाके आपका आंसर आ जाएगा चार। तो आप देखो कि हमने आपको खुशी खुशी ये चीज पढ़ा दिया कि आपका फेस सेंटर्ड क्यूबिक होगा तो चार होगा एटम। तो ये जिस जुगाड़ से मैं बता रहा हूं तो इस जुगाड़ से आप याद रखें, जिससे आपका दिमाग में लोड ना आए। एंड I am sure इस ये जो टेबल आप देख रहे हो, इस टेबल से, मंडल टेबल है ये, इस टेबल से आप जहां भी गए, जिस एग्जाम में गए, अभी जितना लोगों ने यूपीपीएससी का दिया था, उससे पहले इसका एचपीसीएल का एग्जाम दिया था, जहां भी दिया था इस टेबल से क्वेश्चन आया है। एंड गेट का हर साल में इस टेबल से क्वेश्चन आता है। तो ये जो तोप टेबल है, ये टेबल आपका तोप टेबल है, इस टेबल से हर साल हर इसमें एक एक क्वेश्चन आता रहता है। तो इसके चक्कर में ये आपका तोप टेबल है, इसको ध्यान रखिए। हेक्सागोनल बाद में आता हूँ, पहले मैं क्यूबिक का बात कर लेता हूँ। बोला सर इसमें आप बताओ ये फोर बाई रूट थ्री कैसे हुआ, ये फोर बाई रूट टू कैसे हुआ? तो उसके लिए आपको इमेज देखना पड़ेगा, ऐसे इमेज देखना पड़ेगा। बोला कैसे इमेज ना, अभी जो हम बात कर रहे थे कि बताओ आपका ये फेस बीसीसी है, ये बीसीसी है, ये फेस सेंटर्ड क्यूबिक है। अगर ये फेस सेंटर्ड क्यूबिक है, यहां से यहां तक कितना है, तो कहां से कहां, कहां से कहां, ये जो डिस्टेंस है, दिस डिस्टेंस यहां से यहां तक कितना है? बोला सर दिस डिस्टेंस, थोड़ा कलर को और चेंज करूं और अच्छा लगेगा, I think this will give more impact. ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस आपका ए है, लेकिन लोचा ये है कि इसमें एटम एक दूसरे से कॉन्टैक्टेड नहीं है, बीच में गैप है, लेकिन ऐसे कर में कॉन्टैक्टेड है। मतलब अगर ऐसे देखोगे, इधर वाला भी ए है, इधर वाला भी ए है, इधर वाला भी ए है, बोला इधर वाला भी ए है, इधर वाला भी ए है, इधर वाला भी ए है, लेकिन ये क्या है? बोला सर ये आपका ए रूट टू है, ए इंटू रूट टू है। क्यों ए रूट टू है? आपका एक स्क्वायर का, ए स्क्वायर का डायगोनल ए रूट टू है। बोला सर ये देखो यहां से यहां तक आपका आर दिख रहा है, यहां से यहां तक आपका आर दिख रहा है रेडियस, और यहां से तक डायमीटर मतलब टू आर दिख रहा है, और यहां से यहां तक कितना है, और एक आर दिख रहा है। बोला सर जिसको आप ए रूट टू बोल रहे थे वो बेसिकली फोर आर है, जिसको आप ए रूट टू बोल रहे थे डायगोनल को, वो बेसिकली फोर आर है। तो आपका ए बाई आर क्या होगा, ए बाई आर, बोला ए बाई आर हो जाएगा फोर बाई रूट टू। आप इसको टू रूट टू बोल सकते हो, नो प्रॉब्लम, आप इसको टू रूट टू बोल सकते हो, नो प्रॉब्लम। तो ए बाई आर जो हो जाएगा, ए बाई आर आपका टू रूट टू हो जाएगा, ए बाई आर जो हो जाएगा आपका टू रूट टू हो जाएगा। बोला अच्छा ये भी आया है, ये भी आया है, आ भी आया है भाई, मतलब आप जो एग्जाम देने जाओगे ऐसे ऐसे जुगाड़ लगेगा। तो आपका ए जो आपका ए है, ए है, ए है, Q F C C, face, face centre cubic है ना, बोला सर किसी भी फेस को पकड़ो, ऐसे नहीं कि इस फेस से करना है, आप इस फेस से करो, इधर वाला ए है, इधर वाला ए है, इधर वाला ए है, इधर वाला ए है, तो ए कितना है? बोला सर ए आपका ए रूट टू होगा, और ए रूट टू होगा तो इसका आर है, ये आपका आर है, टू आर है, ये आपका आर है, तो आपका A root two equal to four R है। तो इसके चक्कर में बोलता हूँ ए बाई आर जो है that is equal to four by root two, मतलब basically two root two, four by root two. अच्छा ये फेस सेंटर का हिसाब हो गया। तो बात बताओ सर बॉडी सेंटर का क्या होगा? जब बॉडी सेंटर में जाओगे इसमें क्या होता है कि इसमें इधर वाला ए है, इधर वाला ए है, इधर वाला भी ए है, इधर वाला भी ए है, लेकिन ए जो डायगोनल है, इस डायगोनल आपका ए रूट टू है, इससे कोई बात नहीं बन रहा है। बोला क्यों ना ए ना इस कॉर्नर से उस कॉर्नर को जोड़ना है अंदर अंदर, इस कॉर्नर से उस कॉर्नर को अंदर अंदर जोड़ना होगा ऐसे, अगर इस कॉर्नर से इस कॉर्नर को अंदर अंदर जोड़ना होगा अंदर अंदर से, बोला सर उसके हिसाब से अगर ए ए रूट टू है, इधर वाला ए है, तो इसका हो जाएगा ए रूट थ्री। मतलब आपको क्या करना है कि ऐसे जो क्यूब है उसको काट के हमें इस कॉर्नर से उस पार, इस पार से उस पार जाना है। चलो मैं थोड़ा सा आपको आपके सामने काट के दिखाता हूँ, तो खोपड़ा में घुसेगा नहीं। ये हमारा एटम है, एटम साइज से बैठा हुआ है बॉडी सेंटर में। आप मुझे इसका सेंटर से इसका सेंटर तक जाना है, बीच में सेंटर रहेगा। तो ये हमारा क्यूबिक सेल है, मैंने काट कर रहा हूं इसको, मैंने काट कर रहा हूं इस कॉर्नर से इस कॉर्नर का डिस्टेंस चाहिए हमें, दिस डिस्टेंस, इस कॉर्नर से इस कॉर्नर का डिस्टेंस चाहिए। तो this is the distance what I want. आप बोलोगे सर ये जो डिस्टेंस हो रहा है ना आपका यहां से यहां तक, ये जो डिस्टेंस हो रहा है, this distance is nothing, this distance is nothing but क्या, this distance is nothing but A root two. तो आपका यहां से यहां तक हो रहा है ए रूट टू, तो this distance is A root two. यहां से जो मैंने बना रहा हूं दैट्स ए रूट टू, आपका ए रूट टू है, लेकिन आपको चाहिए क्या? बोला सर इस कॉर्नर से अगर पकड़ोगे इस कॉर्नर तो डिस्टेंस चाहिए, तो इधर वाला ए रूट टू, इधर वाला क्या है ए, इधर वाला क्या है ए, तो if this is A and this is A root two, फिर अगर पाइथागोरस लगाओगे तो यहां से मिल जाएगा कि इस कॉर्नर से इस कॉर्नर में जाना चाहते हो तो आपको ऐसे करके जाना होगा, इस कॉर्नर से इस कॉर्नर में जाना चाहते हो तो ऐसे करके जाना होगा एंड ऐसे करके जाएगा। आप इस कॉर्नर से इस कॉर्नर जाओ, तब जाके पता चला अगर इस कॉर्नर से इस कॉर्नर में जाओगे, यहां से यहां तक जाओगे, ऐसे जाओगे तो ए आपका जाना है, तो ए क्या है? बोला सर ए तो आपका ए है, ए है, इसका ए रूट टू, तो दिस डिस्टेंस इज क्या ना, this distance A root two, इधर वाला क्या है A, this distance is A root two and इधर वाला ए, अगर इधर वाला ए है तो ये आपका ए रूट थ्री हो रहा है ना, है कि नहीं? पूरा खून में बात घुसे, ऐसे नहीं मंडल के पास इमेजिन कर करके चला जाए। मंडल के पास इमेजिन करने का कोई बात नहीं, खोपड़ा में घुसे कि इस कॉर्नर से इस कॉर्नर तक हमें जाना है, तो इस कॉर्नर से मैंने इस कॉर्नर तक जा रहा हूं, from this corner to this corner, इस कॉर्नर से इस कॉर्नर तक जा रहा हूं। तो उसके लिए इधर वाला ए है, इधर वाला ए रूट टू है, इधर वाला ए है, इधर वाला ए रूट टू है, तो ये वाला ए रूट थ्री होगा ना, ए रूट थ्री होगा, बोला साहब ठीक है। ये आपका ए रूट टू है एंड ये आपका ए है, इसका ए रूट थ्री हो गया। तो ए रूट थ्री कितना होगा ना, यहाँ पे इस एटम का आधा रेडियस आएगा, यहाँ पे इस एटम का एक, एक ये जो एटम है इसका रेडियस आएगा, फिर बीच में एक एटम आएगा, फिर एक रेडियस आएगा, फिर एक रेडियस आएगा। तो इसके चक्कर में क्या होगा, यहाँ से आपका एक रेडियस आएगा, यहाँ से आपका दो रेडियस आएगा और एक रेडियस आएगा। टोटल कितना रेडियस आया, चार रेडियस। अगर आप देखोगे इस एटम का सेंटर से इस एटम का सेंटर तक जाना है तो इसका आधा रेडियस, इसका टू रेडियस, इसका रेडियस, तो चार रेडियस हुआ ना, तो चार radius equal to A root three, चार radius equal to A root three. तो इसके चक्कर में four into radius equal to A root three होगा। तो खून में खोबड़ा में घुसे, खून में खोबड़ा में घुसे कि ए रूट थ्री कहाँ से आया, खून में ये बात घुसे ए रूट थ्री कहाँ से आया। आप बोलोगे सर ए रूट थ्री क्या है, क्योंकि इस कॉर्नर से हमें उस कॉर्नर का जाना है, अगर किसी भी एक कॉर्नर से उल्टा तरफ कॉर्नर को जाना है तो आपका ए रूट टू और आपका ए है, इसका रेडियस जोड़ोगे तो आपके ए रूट थ्री होगा। तो इसके चक्कर में A root three equal to four R, तभी मैं बोलता हूं ए बाई आर जो है that is equal to four by root three आता है। ए बाई आर आपका फोर बाई रूट थ्री आता है, उसमें फोर बाई रूट टू आता है, इसमें फोर बाई रूट थ्री आता है, ठीक है, इसमें फोर बाई रूट टू आता है, फोर बाई रूट थ्री आता है। तब पता चला अच्छा अच्छा ये बात है, तो आपका इसका जो एट ए बाई आर होगा ये फोर बाई रूट थ्री होगा जब आपका बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक होगा, क्योंकि बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक में हमें एक कॉर्नर से दूसरा कॉर्नर जाना होता है, और अगर आपका फेस सेंटर्ड क्यूबिक होगा तो उसके चक्कर में सिर्फ इसका ऐसे डायगोनल जाना होता है, तो A root two equal to four R होगा, तो इसके चक्कर में आपका फोर बाई रूट टू होगा या फोर बाई रूट थ्री होगा, ठीक है। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो टू रूट टू है, that is equal to two into root two है, पर उसका कुछ जुगाड़ नहीं है, four by root three, four by root three रहेगा। क्या हवा लगा? तो ऐसे करके हमें सोच विचार करना होता है। अब जाके हमें पता चला A by R, A by R, A by R क्या है, A by R, A by R, A by R क्या है। Now I am interested to show you one thing that is known as atomic packing factor and coordinate number बाद में आऊंगा, इसके साथ हो जाएगा एटॉमिक पैकिंग फैक्टर। मैं अभी जो बात करने जा रहा हूं उसका नाम है atomic packing factor and I am sure ये तीनों का आज हो जाएगा, ये तीनों का मतलब कैसे सर? देखो आपका एक जो क्यूबिक स्ट्रक्चर है किसी का भी, एटॉमिक पैकिंग फैक्टर क्या है, पहले तो देखिए एटॉमिक पैकिंग फैक्टर क्या है, what is atomic packing factor. आप बोलोगे सर ये जो आपने एक मॉडल लाया उसके अंदर में खाली स्पेस भी है, अच्छा, एक बस में बहुत ज़्यादा भीड़ हुआ, हेक्सागोनल काल बताऊंगा, हेक्सागोनल काल बताऊंगा क्योंकि वो एक साथ इसके साथ अलग स्ट्रक्चर है उसका, क्यूबिक के साथ अलग स्ट्रक्चर है, हेक्सागोनल काल बताऊंगा। पहले ध्यान रखें, एक बस में बहुत ज़्यादा आदमी जा रहा था, मान लो एक बस में बहुत ज़्यादा आदमी जा रहा था और आपने बोला कि उसका ड्राइवर जम के ब्रेक मार रहा था। क्यों ना, उसको पता है कि जितना ब्रेक मारता जाऊंगा उतना आदमी क्लोज होता जाएगा, उतना आदमी क्लोज होता जाएगा। जितना मैं वो मारता जाऊंगा, ब्रेक मारता जाऊंगा, उतना आदमी क्लोज होता जाएगा, और आदमी जितना क्लोज होता जाएगा उतना ज़्यादा और आदमी चढ़ेगा और उसका उतना ज़्यादा और पैसा होगा पर, पर पैसेंजर। मेरा सवाल है कि वो ड्राइवर अगर पूरा रास्ता में ब्रेक मार मार के जाए, क्या उसके बाद भी सारा आदमी के बीच में गैप जीरो हो जाएगा? बोला नहीं नहीं, सेम चीज है एटम के केस में, एक आदमी दूसरा आदमी के बीच में दूसरा आदमी टच कर सकता है, लेकिन बीच में फिर भी थोड़ा थोड़ा गैप रहेगा। तो ये एटम एटम टच तो कर गया, लेकिन फिर भी बीच बीच में थोड़ा थोड़ा गैप रहेगा। अब ये जो थोड़ा थोड़ा गैप रहेगा हमें उसका बात करना है, थोड़ा थोड़ा गैप रहेगा। तो बोला सर आप एटॉमिक पैकिंग फैक्टर का बात है कि भाई ये तुम्हारा क्यूबिक सेल है तो इसका टोटल वॉल्यूम है ए क्यूब। क्यों ए क्यूब ना, इधर वाला भी ए, इधर वाला भी, इधर वाला वॉल्यूम कितना है, व्हाट इज द वॉल्यूम? बोला सर ए क्यूब। अगर टोटल वॉल्यूम आपका ए क्यूब है तो आप बताओ आपका एटम का कितना वॉल्यूम है? बोला सर ये एफसीसी में अलग है, बीसीसी में अलग है और आपका सिंपल क्यूबिक में अलग है। तो मान लो N is the number of atom और एक एटम का वॉल्यूम कितना है, इसमें जो एक एटम है उसका एक एटम का वॉल्यूम कितना है, what is the volume of this एक एटम? मतलब वन एटम का वॉल्यूम होगा four by three pi r cube. तो एक एटम अगर रहा तो उसका वॉल्यूम होगा four by three pi r cube. तो चलो हम एक कैलकुलेशन करें, एनी वन कैलकुलेशन करें तो खोपड़ा में घुस जाएगा कैसे होगा। चलो हम सिंपल क्यूबिक का ही करें। बोला सर ये जो सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर आप दिखा रहे हो इसमें इधर वाला ए है, इसमें इधर वाला हमारा ए है, इधर वाला भी हमारा ए है, इधर वाला भी हमारा ए है, तो टोटल वॉल्यूम इसका जो आएगा that is equal to A cube. लेकिन इस ए क्यूब का कितना वॉल्यूम आपका ऑक्यूपाई किया एटम? बोला सर ए वन बाई एट एटम है, ए वन बाई एट एटम है, ऐसे आठ बार है, मिला के एक एटम है, तो एक एटम का वॉल्यूम कितना है ना sir four by three pi into r cube. तो आपका ए आ जाएगा four by three pi into r cube into divide by A cube. और आपको पता है ए बाई आर आप जानते हो, ए बाई आर इसका कितना है? बोला सर इसका जो ए होता है that is equal to two R, इसका जो ए होता है that is equal to two R. आप देख लो आपका ए बाई आर टू है ना, तो A equal to two R होता है। मतलब सर ऐसे देखना जरूरी था क्या? नहीं नहीं नहीं, आज खो-, खोपड़ा में उसे यही दिख रहा है A equal to two R.
यही दिख रहा है आपका आर है, आर है इक्वल टू टू आर, तो आपका अगर ये टू आर है तो पुट कर दो, बोला सर उसका मतलब आपका four by three pi r cube ऊपर में है और नीचे कितना है ना टू आर का होल क्यूब नीचे बैठा है, क्योंकि ए इक्वल टू टू आर है तो टू आर का होल क्यूब। बोला ऐसे क्यों कर रहे हो ना, आयदा तो आर को काटो नहीं तो ए को काटो, तो हमने आर को काट दिया, बोला सर ए आर क्यूब के साथ आर क्यूब काट गया, तो इसका मतलब आपका four by three pi divide by क्या हो रहा है, डिवाइड बाई आपका एट आ रहा है। बोला सर इसका मतलब four by, four by three pi नीचे के एट आ रहा है, तो आपका फोर से काट दोगे टू आ जाएगा, तो इसका मतलब सीधा सीधा पाई बाई सिक्स आएगा, दैट्स तो पाई बाई सिक्स आएगा। बताओ पाई बाई सिक्स कितना होता है, ठीक है, पाई बाई सिक्स, ये आपका four by three pi r cube एक एटम है, four by three pi r cube and नीचे आपका टू आर का होल क्यूब है, टू का क्यूब मतलब आठ होता है, तो इसमें पाई बाई सिक्स। बताओ पाई बाई सिक्स कितना होता है, what is the value of pi by six, what is the value of pi by six. तो मैं कैलकुलेशन करके देखता हूँ कैलकुलेटर से, shift pi divide by six, ये आंसर दे रहा है, अरे भाई पाई बाई सिक्स, ये point five two five two three five nine eight ऐसे दिखा रहा है। तब पता चला इसका, इसका जो एटॉमिक पैकिंग फैक्टर होगा that is equal to zero point five two. मतलब क्या है, व्हाट इज द मतलब ऑफ दिस, uh, मीनिंग, इसका मीनिंग क्या है ना, आपका जब यूनिट सेल बनेगा, जिसका सिंपल क्यूबिक का, सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर का जब यूनिट सेल बनेगा, सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर का जब यूनिट सेल बनेगा, बनेगा उसके केस में fifty two percent, fifty two percent of the space atom से भरा रहेगा एंड फोर्टी एट परसेंट स्पेस खाली है। What is the meaning of atomic packing factor? ना एटॉमिक फैक्टर का मीनिंग होता है, यस सौरभ पाई बाई सिक्स आ रहा है, but everyone is correct, Vikul, we, uh, Mohammad, uh, and Saurabh, Vikas, yes, Shiv Shakti, Venkate, uh, Venkata. See the meaning, what is the meaning of this atomic packing factor? Sir meaning क्या होता है, फाइव पॉइंट फाइव टू का मतलब है फिफ्टी टू परसेंट वॉल्यूम आपका एटम ने ऑक्यूपाई किया एंड उसके बाद, उसके बाद forty eight percent, forty eight percent आपका और जो बचा है वो एरिया खाली है, वो एरिया एम्प्टी है। फोर्टी एट परसेंट जो बचा है वो एरिया खाली है, वो एरिया एम्प्टी है। क्या ये खून में घुसा, क्या ये खून में घुसा, क्या घुसा खून में कि फोर्टी एट परसेंट खाली है? क्योंकि ये जो चीज है, ये देखो वॉइड नहीं है, वॉइड बोलना ठीक नहीं है, खाली बोलो। ये जो आपका एक एटम है दूसरा एटम है, उसके बीच में, इसके बीच में, इसके बीच में खाली स्पेस अभी भी बैठा है ना, इसके बीच में, इसके बीच में, अगर आपने इमेज से भी देखोगे इससे भी दिख जाएगा भाई, ये जो चीज अभी भी खाली स्पेस बैठा है ना, तो कितना परसेंट भरा? बोला सर इसका फिफ्टी टू परसेंट भरा एटम से और फोर्टी एट परसेंट नहीं भर पाया, वो खाली बैठा है, वो खाली बैठा है। अब खोबड़ा में घुसा पूरा बात, खोबड़ा में घुसा पूरा बात। अब जाके बात हो रहा है सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर से थोड़ा सा आगे बढ़ो सर, बीसीसी स्ट्रक्चर में क्या होगा, बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक में बोला बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक भी होगा, उसका एक एटम एक यूनिट सेल का वॉल्यूम बताओ। बोला सर इसका एक यूनिट सेल का वॉल्यूम कितना होगा? बोला सर इसका एक यूनिट सेल, थोड़ा क्लियर कर दिया जाए। क्लियर होता है क्या यहाँ से? इरेज, ओहो इरेज भी होता है। तो इसके केस में क्या होगा सर, बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक जब स्ट्रक्चर होता है, जब बीसीसी स्ट्रक्चर आता है, इन दैट केस क्या करना है? बोला सर इसमें देखो इधर वाला ए है, इधर वाला ए है, इधर वाला ए है, इधर वाला ए है, सारे ही तो ए है, इधर वाला ए है, तो इसका वॉल्यूम कितना है भाई? बोला सर इसका वॉल्यूम ए क्यूब है, इसका जो टोटल वॉल्यूम है वो कितना है? ए क्यूब है, टोटल वॉल्यूम इसका ए क्यूब है। और इसका, इसका जो एटम है कितना है? बोला सर एक सेंटर में बैठा है, एक सेंटर में बैठा है, और ए one by eight, one by eight, one by eight करके और है, तो बोला टू हो गया, तो टू हो गया, तो टू का वॉल्यूम कितना होगा ना, pi by pi by four by three pi r cube. तो आपने देखा कि एक एटम का जो आपके पास एक एटम है उसका वॉल्यूम है four by three pi r cube, but इसमें तो दो एटम है, इस बीसीसी के अंदर तो दो एटम है, जब दो एटम है तो टू इंटू पाई बाई, तो एक एटम का वॉल्यूम आपका four by three pi r cube, तो आपका दो एटम का वॉल्यूम इंटू टू हो गया, जैसे ही टू हो गया आपका two into four by three pi r cube हो गया आपका टोटल वॉल्यूम जो ऑक्यूपाई कर लिया। आप बोलोगे सर ए, ए बाई आर और आर बाई ए क्या होगा? अगर आपने ए बाई आर बोलोगे तो आपको पता है कि इस कॉर्नर से उस कॉर्नर को जोड़ना है, तो उसके चक्कर में अगर इस कॉर्नर से उस कॉर्नर को जोड़ना है वो आपका a root three equal to four r होता है, a root three equal to four r होता है। अब आपका आर हटा सकते हो और आपका ए हटा सकते हो, जिससे आपका मर्जी। आप बोलोगे सर मतलब ए का वैल्यू आ रहा है हमारा four by root three into r, ठीक है, लिख, लिख दो, तब जाके इसका वैल्यू हो जाएगा two into pi, four by three pi r cube divided by, उसके नीचे आ रहा है four by four by root three into r का whole cube, four by root three into r का होल क्यूब, जो ए हो जाएगा four by root three into r का होल क्यूब। अच्छा ये बात है, ये बात है, तो आपका four by root three into r का होल क्यूब हो जाएगा। और सर आर का होल क्यूब के साथ आर का होल क्यूब तो काट गया, बस अब क्या बना, आर का होल क्यूब के साथ आर का होल क्यूब तो काट गया, काटने के बाद क्या बना, बोला सर कोई भी कोई जो डेटा बना वो that will be equal to इसका वैल्यू जो आएगा सर ऊपर में आपका कितना आया ना टू इंटू फोर तो एट पाई, Eight pi divide by three, ऊपर से आया मतलब आपका न्यूमरेटर से आया two into four eight pi divide by three, and इसका जो भी बाई बाई होता ऊपर चला जाएगा। बोला सर ये आपका थ्री रूट थ्री हो जा रहा है, क्यों ना रूट थ्री का क्यूब तो थ्री रूट थ्री है, रूट थ्री मतलब root three root three root three, तो root three into root three into root three, ये नीचे था तो ये दोनों रूट थ्री मिलकर थ्री रूट थ्री। बोला सर एक थ्री का तो जुगाड़ हमने लगा दिया, नीचे फोर का क्यूब बैठा है तो फोर का क्यूब बैठा है, four into four into four बैठा है, तो हमारा जुगाड़ है कि भाई एट से काटोगे तो एक आपका टू आ जाएगा और टू से काटोगे टू आ जाएगा, एट आ जा रहा है, तो इसका मतलब कितना आ रहा है पाई एंड ऊपर में बच रहा है रूट थ्री और नीचे बच रहा है आपका फोर इंटू टू एट। तो इसके हिसाब से मेरे हिसाब से मैंने सही कैलकुलेशन किया हूं, आप देखो कितना आ रहा है, तो आपका आ रहा है pi shift pi into root three root over three bracket से बाहर निकाल दो, divide by eight shift point six eight zero one seven four. बोला सर इसका मतलब इसका आंसर आ रहा है zero point six eight, six eight का मतलब क्या है ना सिक्सटी एट परसेंट वॉल्यूम, जब हमारा बॉडी सेंटर क्यूबिक होगा सिक्सटी एट परसेंट जो वॉल्यूम है इसका सिक्सटी एट परसेंट वॉल्यूम किससे ऑक्यूपाई किया, एटम से ऑक्यूपाई कर गया, सिक्सटी एट परसेंट वॉल्यूम एटम से ऑक्यूपाई कर गया, और फिर भी थर्टी टू परसेंट और खाली बचा है, इसका थर्टी टू परसेंट जगह खाली बचा है, तो सिक्सटी एट परसेंट जो है आपका भर गया और थर्टी टू परसेंट और भी बचा है। इसलिए अगर आप देखोगे, इसलिए अगर आप देखोगे कि इसमें आपको ये दिख जाएगा कि क्या होना चाहिए, इसमें आपको दिख जाएगा क्या होना चाहिए, एंड उसका डायग्राम से आप देख जो देख लो कि हमारा जो मंडल टेबल है उस टेबल के हिसाब से point six eight atomic packing factor point six eight, ये सब क्वेश्चन आया है, आता है, आएगा। कुछ लोगों ने रट चुका था, रट रट के पगला जा रहा था कि कैसे रेट रटूं, कैसे रटूं, आज पूरा समझ में आएगा सौरभ कि भाई कैसे होता है। नेक्स्ट होता है पॉइंट सेवन फोर क्या है sir, how this this is become point seven four ना। लास्ट हमारा जो हिसाब है वो कर देता हूं क्योंकि आपको हिसाब करना बहुत जरूरी है, एक बार हिसाब कर लिया जाए लास्ट वाला कि कैसे होता है पॉइंट सेवन फोर अगर इसका होगा तो। मतलब देखिए बीसीसी एफसीसी जब स्ट्रक्चर है इस फेस में, इस फेस में, इस फेस में बैठा हुआ है, जब एफसीसी स्ट्रक्चर है दिस, तो इसका वॉल्यूम कितना, बोला सर टोटल वॉल्यूम हमें जो दिख रहा है ए क्यूब, क्यों ए क्यूब ना, इधर वाला भी ए, इधर वाला भी ए, इधर वाला भी है, टोटल वॉल्यूम ए क्यूब है ना। एक आपका क्यूबिक स्ट्रक्चर है, एक आपका क्यूबिक स्ट्रक्चर है, टोटल वॉल्यूम कितना होगा ए क्यूब। अब जाके इसका जो ए, ए जो है one by eight, one by eight करके आठ है, एक एटम है और तीन हाफ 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 करके छह बार है, चार, चार एटम है, four into four by three pi r cube. बोला सर ऐसे क्या बात कर रहा हो, एक एटम का, एक एटम का volume four by three pi r cube, तो इसमें कितना एटम है? बोला सर इसमें तो ए वन बाई एट करके सारे मिला के एक है और सारे फेस मिला के एक है, ए, तीन है, तो तीन में टोटल चार है, तो चार एटम का वॉल्यूम कितना होगा, चार एटम का, दिवाकर चार एटम का वॉल्यूम कितना होगा, बोला चार एटम का वॉल्यूम हो जाएगा आपका four into pi by three pi r cube. और ये आपको खून में घुस चुका है, दिख भी रहा है कि भाई ये जो ए रूट टू है that is equal to four r, ए रूट टू है that is equal to four R, तो इसका मतलब ए रूट टू अगर फोर आर है तो ए कितना होगा ना four by root two into R, तो आपका ए हो जाएगा फोर बाई रूट टू को टू रूट टू लिख सकते हो, two root two into R. तब इसमें डेटा पुट कर दिया जाए तब आपका फोर इन फोर इंटू फोर आपका कितना होगा सिक्सटीन बाई थ्री पाई, एक ऊपर में आर क्यूब बैठा है और नीचे क्या बैठ रहा है बोला sir two into root two into R इसका होल क्यूब। क्यों ना ये जो ए क्यूब है ए का वैल्यू टू रूट टू है तो ए क्यूब का अगर टू रूट टू का क्यूब होगा तो आर क्यूब आर क्यूब काट गया तो क्या बचा बोला सर इसमें बच रहा है sixteen pi divide by three into इसका क्यूब करोगे तो आठ हो जाएगा, इसका क्यूब करो तो टू रूट टू हो जाएगा, टू का क्यूब करो तो टू रूट टू हो जाएगा। तब पता चला अच्छा सोलह को इससे काटोगे तो टू आ जाएगा, टू से टू काट दोगे टू खत्म हो गया तो आपका pi divide by three root two आ रहा है, pi divide by three root two आ रहा है। तो इसके चक्कर में आपका जो आंसर आएगा, अच्छा क्या मैंने सही कैलकुलेशन किया ना, सोलह इंटू पाई है और टू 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 एट हो जाएगा, टू रूट टू हो जाएगा, तो इसके हिसाब से टू कट जाएगा, सोलह काट के टू होगा, टू कट गया, ठीक है। अब जाके इसका आंसर आ रहा है shift pi divided by three divided by root over two, तो ये आ जाएगा आपका point seven four, point seven four zero four eight. मतलब सर इसका मतलब that is equal to zero point seven four. इसका मतलब क्या है ना, सेवेंटी फोर परसेंट एरिया ऑक्यूपाई हो गया, सेवेंटी फोर परसेंट एरिया ऑक्यूपाई हो गया, सेवेंटी फोर परसेंट से ज्यादा एरिया कभी दुनिया में ऑक्यूपाई नहीं हो सकता, इसलिए इसका नाम होता है क्लोज्ड पैक, इसका नाम होता है क्लोज्ड पैक। तो आपका एफ सी सी फेस सेंटर्ड है लेकिन इसका नाम होगा क्लोज्ड पैक क्योंकि ये इससे ज्यादा ऑक्यूपाई नहीं हो सकता। बोला ऐसे कैसे बोल रहे हो सर इससे ज्यादा ऑक्यूपाई नहीं हो सकता ना, उसके लिए आपको थोड़ा समझना पड़ेगा कैसे इससे ज्यादा ऑक्यूपाई नहीं हो सकता। जो आपका Crystal Structure है उसमें सिक्सटी इससे ज़्यादा ऑक्यूपाई क्यों नहीं हो सकता, एफसीसी से ज़्यादा ऑक्यूपाई होना पॉसिबल क्यों नहीं है, वाई इससे ज़्यादा मतलब point, point six four, point seven four से ज़्यादा ऑक्यूपाई होना पॉसिबल नहीं है, ऐसा क्यों नहीं है, ऐसा क्यों नहीं है। तो आपको यहाँ तक मैंने पढ़ा दिया एंड यहाँ तक पढ़ा दिया, इसके बारे में सारे बातचीत कर लिया, इसके बारे में सारे बातचीत कर लिया, इसके बारे में सारे बातचीत कर लिया एंड इसके बारे में बातचीत कल करूंगा, ठीक है। एंड उसके बाद हेक्सागोनल क्लोज पैक क्या है नहीं है उसके बारे में बातचीत किया जाएगा। आप जुगाड़ लगता है कि सर ये पॉइंट सेवन फोर से ज्यादा क्यों नहीं हो सकता, पॉइंट सेवन फोर से ज्यादा क्यों नहीं हो सकता, व्हाई, व्हाई क्यों नहीं हो सकता, पॉइंट सेवन फोर इज मैक्सिमम क्यों? तो उसके लिए मेरे पास वीडियो है, आपको दिखाता हूं एंड उसके बाद मैं मेरा, मेरे पास एटम भी है, मैं एटम से भी दिखाता हूं, आपको चिंता करने का कोई जरूरत नहीं है। थोड़ा मैं घुसेगा क्यों, क्यों नहीं हो सकता, व्हाई, मतलब इससे ज़्यादा एटम क्यों नहीं आ सकता, इससे ज़्यादा पॉसिबल क्यों नहीं है, मतलब इससे ज़्यादा एटम पॉसिबल क्यों नहीं है।
तो ऐसे करके हमने एटम रखा, इसके ऊपर ऐसे करके एटम रखा, इसके ऊपर ऐसे करके एटम रखा। ये जो चीज है इससे हमारा बनता है हेक्सागोनल क्लोज पैक। लेकिन एटम इससे क्लोज आप दुनिया में कभी रख नहीं सकते, जो रखा गया इससे क्लोज दुनिया में रख नहीं सकते। इस तरह से रखा जाता है, इससे क्लोज दुनिया में रख नहीं सकते। दैट इज अ प्रॉब्लम कि ये जो आपका एटम्स है, ऐसे एटम रखा गया, उसके ऊपर ऐसे एटम रखा गया, उसके ऊपर ऐसे एटम रखा गया, आप देखो ऐसे एटम रखा गया, इससे क्लोज दुनिया में कभी एटम आप रख नहीं सकते। इसलिए इसका नाम होता है क्लोज पैक। इसका नाम होता है क्लोज पैक। थोड़ा सा आपको करके दिखाता हूं, नहीं तो दिमाग में घुसेगा नहीं। थोड़ा सा मैं इसको आपको करके दिखाता हूं कैसे होता है। देखो मेरे हाथ में एक एटम है, इसके बगल में जितना भी कोशिश करो ये एटम इतना ही दूर आ पाएगा और नहीं आ पा-, आ सकता। इसके बगल में तीसरा एटम इतना ही दूर पाएगा, इससे इतना ही दूर आ पाएगा, उससे, उससे क्लोज नहीं आ सकता, इससे क्लोज नहीं आ सकता। इसके ऊपर में जब एटम रखोगे ये ऐसे ही आ सकता, इससे क्लोज नहीं आ सकता। इससे ऊपर एक एटम रखोगे इतना ही क्लोज आ सकता, इससे क्लोज नहीं आ सकता। आ सकता है क्या? जब ऐसे करके एटम रखते हो, ऐसे करके एटम रखते हो तो ये जो तीन एटम है इससे क्लोज कभी नहीं आ पाएगा, एंड इसके ऊपर में जो आप एटम रखोगे इससे क्लोज कभी नहीं आ पाएगा। यही जुगाड़ को यहाँ पे रिपीट किया गया, ये सेम जुगाड़ है, ये सेम जुगाड़ को यहाँ पे रिपीट किया गया, एक के बाद एक रिपीट किया गया। ये जो रिपीट किया गया उसके चक्कर में बोला जाता है कि ये जो इसका एटॉमिक पैकिंग फैक्टर है, इसका जो एटॉमिक पैकिंग फैक्टर है 0.74 होता है, तो उससे ज़्यादा क्लोज कभी भी नहीं आ सकता, एटम कभी भी नहीं आ सकता। इसलिए हेक्सागोनल क्लोज पैक का जो एटॉमिक पैकिंग फैक्टर है उसका भी 0.74 है, और आपका जो वहाँ पे एफसीसी स्ट्रक्चर आया था उसमें भी 0.74 है, उससे ज़्यादा क्लोज आना पॉसिबल नहीं है।
क्लोज आना पॉसिबल नहीं है। क्यों पॉसिबल नहीं है ना? एटम फिर तोड़ना पड़ेगा तभी घुस पाएगा, इसमें एटम फिर तोड़ना पड़ेगा तभी घुस पाएगा। तो ये आपका ये एटम्स है, उसके ऊपर ऐसे एक एटम, ऐसे तो एटम आ गया, उसके ऊपर ऐसे एटम आ गया। तो ऐसे जोड़ने के बाद जो सोच विचार करना होता है, तो इसके चक्कर में इससे क्लोज नहीं आ सकता। तो मेरे हिसाब से आपको पूरा खून में बात घुसा कि क्यों इससे क्लोज नहीं आ सकता। एंड इसका एटॉमिक पैकिंग फैक्टर जो होगा that is also, that is also point seven four. तो इसके चक्कर में point seven four is the, is the maximum, point seven four is the maximum, uh, atomic packing factor, उससे ज़्यादा पैकिंग फैक्टर नहीं हो सकता, ठीक है। अब जाकर आप बोलोगे सर थोड़ा सा सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर दिखा दो कैसे होता है, तो ये आपका सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर है, ये आपका सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर है। तो ये आपका नंबर ऑफ एटम्स है, ठीक है, मैंने तो तब से समझा चुका हूँ। ये आपका नंबर ऑफ एटम्स है, ये नंबर ऑफ एटम्स आपका आठ कॉर्नर में आठ जगह में बैठा हुआ है। आप जाके बोल रहा है वो पहले था कौन सा, लैटिस वाला, अभी कौन सा बन गया ना, अभी बन गया हार्ड स्फीयर मॉडल वाला। इस हार्ड स्फीयर मॉडल का वन बाई अंदर से हमने जब काटा तो काटने के बाद ऐसा करके मिलेगा, एंड ऐसा करके जो मिलेगा that is simple cubic structure. इसमें one by eight, one by eight, one by eight atom इसमें आता है। तो ये आपका लैटिस पॉइंट है, ये आपका हार्ड स्फीयर मॉडल है, एंड ये आपका आ गया that is काटने के बाद क्या होगा, तो ये आपका लैटिस पॉइंट है, ये आपका हार्ड स्फीयर मॉडल है, एंड इसको काटने के बाद क्या आएगा। तो इस तरह से हमें सोच विचार करना है, इस तरह से हमें सोच विचार करना है कैसे आया लैटिस पॉइंट, कैसे आया इसका लैटिस पॉइंट, किस तरह से इसका मॉडल होता है। तो जो मैं आपको तब से समझा रहा था वो यही है, जो तब से आपको समझा रहा था वो यही है। क्या क्लियर हुआ विषय? तो फिर हम आज का क्लास यहाँ पे समाप्त करते हैं, फिर कल मिलेंगे, फिर कल मिलेंगे, ठीक है। एंड कल मिलेंगे सेम टाइम में, ठीक है, दैट इज इलेवन थर्टी से ट्वेल्व थर्टी हमारा क्लास है। एंड उसमें आपका बाकी जो चीज़ आपको दिमाग में घुसता नहीं है वो भी पूरा समझा के रखूँगा। चलो, विकास, दिवाकर, विनय, आ, दिवा, सौरभ, आ, एंड शेखर, तुषार, आ, म-, मून, शिव कुमार पात्र, शिव कुमार पात्र, आ, Tushar, home affair, Anirudh, Sujit, Sanjeev and, uh, top of, top of the world, thank you, Santosh, Venkat, Moon, Deepak Kumar and, uh, Teja Tej, Shiv Shakti, Vikas Pal. चलो thank you very much. Amit Patel, Hardik Chaure-, Chaudhary, uh, Mujmil Mujju, ठीक है, Kartikeya Mishra, very good, thank you very much and I am closing the session today and.